अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे और ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे होंगे, क्योंकि ज़िंदगी को अगर आप इंजॉय करते हुए गुजार देंगे ना तो बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम भी बड़ी प्रॉब्लम नहीं लगती, ईज़ी लगती है। तो जी आज लंच में बन रही है anda curry और बाद में बताऊंगी कि मैंने क्यों ये बनाई है। तो मैंने जी रेगुलर जैसे हम कोफ्तों के लिए बनाते हैं मसाला, सेम लाइक that उसी तरह ही बनाया। प्याज को अच्छा सा लाइट गोल्डन ब्राउन किया, उसको फिर मैंने ब्लेंडर में ब्लेंड कर लिया, फिर उसको दोबारा से अच्छे से फ्राई किया, फिर उसमें अदरक लहसुन की पेस्ट डाली, टमाटर की पेस्ट डाली, नमक, मिर्च, हल्दी, सूखा धनिया, ज़ीरा पाउडर, ये डालकर मैंने एक अच्छी सी करी बना ली है और इसमें मैंने बंडे डाल दिए हैं। anda curry में अंडों को हमेशा फ्राई करते हैं हल्का सा, जो कि मैं बिल्कुल भूल गई थी क्योंकि मैं बहुत लेट सो के उठी थी और मुझे था कि बस मुझे एक बजे से पहले पहले खाना बनाना है। और झटपट से मैंने अंडे बॉईल किए, उतनी देर में मसाला रेडी हो गया और अब मैंने इसमें ये डाल दिए हैं। तो अंडों का पका हुआ ज़रूरी है, गोल्डन हो या ना हो it doesn't matter, लेकिन अगर आप गोल्डन कर लेंगे तो ये थोड़े ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। तो जी ये जो करी है it's same like kofta अंडा जो होते हैं हम बनाते हैं कोफ्ता अंडा, बस इस, इसमें कोफ्ते गायब हैं और अंडे हैं, लेकिन टेस्ट इसका सेम टू सेम ऐसा ही था जैसे मैं कोफ्ते बनाती हूँ। तो उसकी रेसिपी तो मैं काफ़ी बार शेयर कर चुकी हूँ अपने चैनल पर और Instagram पे मैंने ये इसकी स्टोरी डाली थी तो काफ़ी लोगों के मैसेज आ रहे थे रेसिपी रेसिपी रेसिपी। तो यार इसकी रेसिपी बहुत ही ईजी है, बस आप कोफ्तों की करी बनाएं और उसमें कोफ्ते ना डालें, अंडे डाल दें, तो ये बन गई anda curry. तो जी ये आज का लंच होने वाला है, साथ में मैंने रोटियां बना ली हैं। तो बहुत इजी क्विक सी है, वन टाइम के लिए मैंने बनाई है, एक टाइम के लिए सिर्फ हम तीन लोगों के लिए।
सो जो मैं आई हूँ मॉल ऑफ मस्कत और यहाँ पे कोई शॉपिंग नहीं होने वाली, सिर्फ़ और सिर्फ ग्रॉसरी होने वाली है, क्योंकि मैंने लास्ट वन वीक से कुछ ख़ास ग्रॉसरी नहीं की थी। जो भी मैंने लास्ट वीक में चीज़ें ख़रीदी थी वो बेसिक चीज़ें थी, लाइक बहुत ही कम चीज़ें ली थी, कोई प्रॉपर जो एक ग्रॉसरी करते हैं ना वो मैंने नहीं की थी। तो अभी हम लोग यहाँ पे एंटर हुए हैं और एंटर होते ही पता चला है कि क्योंकि ओमान का नेशनल डे है तो उसका फोर्टी नाइन परसेंट ऑफ पे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं, जिनमें से ऐसी चीज़ें होंगी जो कि आपके काम की तो होंगी नहीं, उन पे ज़्यादा ऑफ़र लगती है जो कि आपके किसी काम की नहीं होती, और कुछ होती हैं जो कि आपके काम की होती हैं, या तो आपको चाहिए नहीं होती, या तो आपको लेनी नहीं होती। मेरे साथ तो अक्सर ऐसा होता है। अब यहाँ पे खजूरों पे काफ़ी ऑफ़र थी और ketchup, hot sauce. I think जिन लोगों का कॉफ़ी शॉप का बिज़नेस है या फूड का बिज़नेस है उनके लिए ये ऑफ़र्स बहुत फ़ायदे की होती हैं, लेकिन एक हाउसवाइफ़ के लिए मेरे ख़्याल से, मेरे मुताबिक ये कोई सेल ख़ास नहीं थी। ऐसी चीज़ों पे सेल थी जो कि मेरे घर में फ़्रीक्वेंटली यूज़ नहीं होती, बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं हो पाती। तो ये खजूर थी, इस पे ऑफ़र थी तो मैंने कहा ये उठा लेते हैं, चलो फ़ायदा हो रहा है। इस पर फोर्टी नाइन परसेंट ऑफ था तो ये हमने ले ली। और इसी तरह काफ़ी और भी ज़्यादा चीज़ों पे ऑफ़र थी, आप देख सकते हैं डिफरेंट चिली माइनीस है, इसके अलावा कैनॉर क्यूब के बॉक्सेस हैं, पाउडर पे, इस तरह की काफ़ी चीज़ों पे ऑफ़र है जिसको मैं समझती हूँ कि वेस्ट हो जाते हैं आपके पैसे अगर आप ऐसी चीज़ें लेकर स्टॉक कर लें, क्योंकि ये चीज़ें मेरे घर में तो बहुत कम यूज़ होती हैं और I am sure आपके घर में भी कम कम ही यूज़ होती होंगी। तो ऐसी चीज़ों पे इन्वेस्ट करना अपने बजट को डिस्टर्ब करने वाला हिसाब है। हालांकि मेरे घर में मेरा कोई बजट नहीं होता, कोई बजट नहीं है मेरा, लेकिन फिर भी मैं बहुत सोच समझ के चीज़ें लेती हूँ। तो जी ये है वो बिस्किट जो कि मेरे एक टाइम पे बहुत फेवरेट है। मैंने इतने खाए हैं, इतने खाए हैं, इतने खाए हैं कि मत पूछें कि जब मैं बिल्कुल तंग आ गई थी ना तब मैंने इनकी जान छोड़ी थी। और बहुत मज़े के होते हैं, जिन्होंने नहीं खाए वो ज़रूर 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 खाइएगा। ये पेस्ट्रीज़ होती हैं बटर और हल्की सी शुगर कोटेड, और जो कि चाय के साथ बहुत मज़े की क्रिस्पी लगती हैं। तो इसी तरह के काफ़ी चीज़ों पे ऑफ़र थी। सर्फ भी बाहर का पड़ा था, इसके अलावा और किसी अच्छे ब्रांड पे ऑफ़र नहीं थी। और बाहर मेरे घर पे यूज़ होता है वाइट कपड़ों को धोने के लिए, बेड शीट्स और इस तरह के कपड़े धोने के लिए, तो मैंने बाहर का एक उठा लिया था कि चलो यार अच्छी ऑफ़र है ले लेते हैं, तो वो मैंने लिया है। इसके अलावा मुझे इस सेक्शन में से कुछ ख़ास नहीं चाहिए।
सो जी मैं अक्सर क्या करती हूँ, मैं अक्सर ये करती हूँ कि मैं महीने में एक हफ़्ता ग्रॉसरी नहीं करती या डेढ़ हफ़्ता नहीं करती, जो भी घर पे अवेलेबल होता है उसी को यूटिलाइज़ करती हूँ। जो दालें पड़ी हैं उनको यूज़ करती हूँ, इसके अलावा जो मीट है, सब्ज़ियाँ हैं, उन्हीं को यूज़ करती हूँ। मेक श्योर करती हूँ कि इन्हीं से ही एक हफ़्ता निकल जाए किसी भी तरह। और अगर कोई ज़रूरत चीज़ पड़ती है लाइक कोई मीट या कीमा वगैरह तो वो तो फ्रेश ही आ, आ जाता है। तो आप इसी तरह कर सकते हैं कि आप एवरी वीक जो मेरी तरह ग्रॉसरी करते हैं वो एक वीक इस तरह भी करके देखें कि हमने कुछ लेना नहीं है बाहर से, जो भी घर पे है उसी से ही गुजारा करना है। और यकीन करें आपको इतने ज़्यादा आइडियाज़ भी मिल जाते हैं खाना पकाने के, डिशेज़ के, और आपके घर के घर में जो चीज़ें होती हैं वो ख़राब नहीं होती, क्योंकि आप ला ला के रखते जाएंगे वो दालों में कीड़ा लगना शुरू हो जाता है, अजीब सी हो जाती हैं। इसके अलावा जो वेजिटेबल्स या इस तरह की चीज़ें हम लोग रखते हैं वो भी फ़्रेश नहीं रहती ज़्यादा टाइम तक। तो मेक श्योर करें कि एक हफ़्ता इस तरह करके देखें, इस तरह आपकी लाइफ बहुत ईज़ी हो जाएगी और आप चीज़ें ज़ाया करने से उससे बच जाएँ।
सो, मैं बात करने लगी हूँ बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। वो टॉपिक ये है कि जी weight weight का मसला बहुत बन गया है। हालांकि मैंने डाइट प्लान भी शेयर किए हैं, कुछ लोगों को फ़ायदा हो रहा है, कुछ को नहीं हो रहा। और अब मैं आपको डाइट प्लान तो दे सकती हूँ, लेकिन मैं आपको फोर्सफुली करवा नहीं सकती। जब तक आपके अंदर से आपको आवाज़ नहीं आएगी आप नहीं कर सकते। जब तक आप खुद से मोटिवेटेड नहीं होंगे आप ये डाइट नहीं कर सकते। और जो लोग नहीं करना चाहते आप ना करें, कोई मजबूरी समझ के डाइट करना ज़रूरी नहीं है, वेट लॉस करना ज़रूरी नहीं है। अगर आप मोटे हैं, आपको अपनी बॉडी वैसे ही अच्छी लगती है तो वैसे ही रहें। अगर आप उसी में खुश हैं, अपनी स्किन में कंफर्टेबल हैं, तो आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है पतले होने की गाइस। नहीं ज़रूरत तो ना करें, कोई मजबूरी नहीं है। मैं इसलिए वेट लॉस कर रही हूँ क्योंकि हाँ मुझे कंसीव करना है, मुझे कंसीव करने के लिए weight भी एक इशू होता है, तो इसीलिए मैं उसके लिए कर रही हूँ। अगर मुझे मेरे अगर बेबीज़ होते या मुझे कंसीव नहीं करना होता तो शायद मैं भी ना करती, क्योंकि मैं इसी weight के साथ भी खुश हूँ। मैं हमेशा चबियर साइड पे रही हूँ, मैंने अपनी लाइफ में बहुत सी डाइट की हैं और मैं हमेशा मोटी मोटी ही रही हूँ, लेकिन मैं कभी भी बहुत पतली और स्किनी और ये इस फिगर में तो मैं कभी थी ही नहीं। लेकिन मुझे कभी इस चीज़ का कॉम्प्लेक्स भी नहीं था कि मैं मोटी हूँ यार, मुझे पतले होना है, मुझे ये करना है। नहीं, अपने आप को रखने के लिए कि हाँ यार इतना weight होना चाहिए, इतने में मैं अच्छी भी लगती हूँ और बस मैं इसमें खुश हूँ, तो मैं इसीलिए डाइट करती थी। तो काफ़ी लोगों के मुझे मैसेज आए कि हम लोगों से नहीं हो रहा, हम क्या करें, बहुत ही मसले मसाइल थे उनके साथ। तो मैं ये बोलूँगी कि अगर आप अपनी स्किन में कंफर्टेबल हैं, अगर आपको अपनी बॉडी अच्छी लगती है, आपको अपनी बॉडी अच्छी लगना ज़रूरी है। मैं मोटी हूँ, यकीन करें मेरा weight बहुत शादी के बाद इन तीन साढ़े तीन सालों में I gain almost fifteen to eighteen K Gs. Can you believe guys? क्योंकि कंसीव के लिए ट्राई करते करते आप मेडिसिन्स पे होते हो। अब मैं तो जैसे अनहेल्दी भी खाती हूँ तो इसलिए ये भी एक इशू है, लेकिन मुझे कभी भी अपनी बॉडी से कोई कंप्लेन नहीं हुई। दुनिया चाहे जितनी ज़ीरो साइज़ हो जाए या पतली हो जाए, I don't care. मुझे अपना आप शुरू से अच्छा लगता है। मैं सेल्फ ऑब्सेस्ड नहीं हूँ, लेकिन मुझे अपने से कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। तो अगर आप अपनी स्किन से, अपनी स्किन के अंदर कंफर्टेबल है ना, अपनी बॉडी को आप मिरर में देखते हो, आपको अपना आप अच्छा लगता है, तो बस आप खूबसूरत हो। सो अपने आप से प्यार करना सीखें। यकीन करें जब आप खुद को अपनी बॉडी को ऑन करना सीखेंगे ना, तो किसी की हिम्मत ही नहीं होगी आपको कुछ कहने की। अगर आप दूसरों में बैठ के खुद ही बोलेंगे यार मैं मोटी हूँ, मुझे पतले होना है, मुझे मेरी बॉडी नहीं पसंद, मुझ पर कपड़े पहने हुए अच्छे नहीं लगते, तो बस फिर लोग फिर आपका मजाक उड़ाएंगे ही उड़ाएंगे, क्योंकि आप उनको खुद मौका देते हैं। तो अभी हम लोग लुलु के ऊपर वाले सेक्शन में आए हैं क्योंकि मुझे टावल चाहिए था, इसके अलावा एक मैं सोच रही थी पिलो भी लेती हूँ और ये दो तीन छोटी छोटी चीज़ें और चाहिए थी, इसलिए मैं ऊपर के सेक्शन में मैं आई हूँ। और यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा सेल लगी हुई है, वही बड़ा इनाम सेल है। I don't know पहले इनकी प्राइसेस क्या थी, अब क्या है, और मुझे लगता है कि ये लोग हम लोगों को थोड़ा सा पागल भी बनाते हैं। अगर आप लोग भी एग्री करते हैं इस चीज़ के ऊपर तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। सो अपने आप से प्यार करना सीखें, दुनिया की बातों को बिल्कुल भी ना सुना करें, एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल दिया करें। और जो लोग ज़रूरत से ज़्यादा बॉडी शेमिंग करते हैं, आप उनका भी कोई चीज़ पकड़ कर उनको भी इसी तरह इरिटेट करें कि वो नेक्स्ट टाइम आपको आपकी बॉडी से रिलेटेड या आपके कम्प्लेक्शन से रिलेटेड कोई बात ना करें। हमारी सोसाइटी में काले लोग जिनका कम्प्लेक्शन थोड़ा सा डार्क भी होता है ना, उनको भी बहुत ज़्यादा इरिटेट किया जाता है, टॉन्ट्स किए जाते हैं। I don't know why, क्यों किए जाते हैं। जिसके बच्चे नहीं हैं उसको भी बोला जाता है। अब मेरे बच्चे नहीं हैं तो इसमें मुझे भी बोला जाता है कि हाय तुम्हारे बच्चे नहीं हैं, क्यों नहीं हैं, क्या वजह है, क्या रीज़न है, हस्बैंड ठीक है, तुम ठीक हो। बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस किए जाते हैं, आपकी लाइफ बर्बाद कर दी जाती है। तो मैं तो ऐसे लोगों से बात ही नहीं करती जो कि ऐसे क्वेश्चंस करते हैं या ज़रूरत से ज़्यादा किसी के लाइफ में इंटरफेयर करते हैं। सो मोटा होना, काला होना, बच्चे ना होना, ये आपके हाथ में नहीं है, तो इन चीज़ों की टेंशन ना लें। हाँ, जो लोग मोटे हैं वो लोग पतले हो सकते हैं, मेहनत करें पतले हो जाएंगे। और बाकी जो काले लोग हैं, मुझे तो डार्क कम्प्लेक्शन बहुत पसंद है। मैं ख़ुद यकीन करें मेरा कम्प्लेक्शन फेयर है, लेकिन फिर भी मैं जो फाउंडेशन लेती हूँ वो एक से दो टोन डार्क लेती हूँ। मुझे डार्क कम्प्लेक्शन पसंद है। तो इस तरह अपनी ब्यूटी को ख़ुद ऑन करें, अपनी बॉडी को ख़ुद ऑन करें। अगर आपके बच्चे नहीं हैं तो किसी को भी इस जवा इस सवाल का जवाब देने के आप पाबंद नहीं हैं और कोई आपसे पूछने का ये हक नहीं रखता कि तुम्हारे बच्चे क्यों नहीं हैं, तुम मेडिकली फ़िट हो, तुम्हारे हस्बैंड फ़िट हैं। ऐसे लोगों से तो बिल्कुल बात करना छोड़ दें, क्योंकि मुझे उनके इंटरेस्ट लेने की बात समझ में नहीं आती। तो खुश रहें, अपने आप को खुश रखें, यकीन करें ज़िंदगी खुशी खुशी गुजार देंगे तो इसी में ही मज़ा है। रो धो कर टेंशन लेकर डिप्रेशन में जागने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो देख सकते हैं कि मॉल कम्प्लीटली बंद है, सिर्फ लुलु ही इस टाइम पे खुली होती है। तो वहीं से हम लोगों ने अभी ग्रॉसरी शॉपिंग कर ली है और बस अभी हम लोग घर को चले जाएंगे। सो मैं वेट लॉस इसलिए कर रही हूँ कि मुझे तो कंसीव करना है और उसके लिए और थोड़ा सा फ़िट रहने के लिए भी, क्योंकि जब से मैं ओमान आई हूँ पाकिस्तान में मुझे कोई भी हेल्थ इश्यूज़ नहीं थे। अभी भी जब मैं पाकिस्तान गई थी तो मेरी हेल्थ बिल्कुल फ़िट थी, लेकिन I don't know मुझे ओमान का एटमॉस्फेयर, यहाँ का क्लाइमेट सूट नहीं करता मेरी बॉडी को। मैंने ये हिसाब लगा लिया है कि जब जब मैं पाकिस्तान गई हूँ मैं बिल्कुल फ़िट हो जाती हूँ, मुझे कोई इश्यूज़ नहीं होते। लेकिन पता नहीं क्या मसला है यहाँ पे। कुछ लोग बोलते हैं यहाँ पे पाकिस्तानी औरतें आके वेट गेन कर लेती हैं, उनके साथ मसले हो जाते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि हमारे साथ मसले नहीं हैं। तो हर किसी की बॉडी दूसरी दूसरे की बॉडी से अलग होती है, तो ऑब्वियसली फिर मसले भी अलग अलग ही होंगे। तो मैं आप लोगों से लेती हूँ इजाज़त। लोगों की बातों पे ज़्यादा कान मत रखा करें, खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखें। आपसे मिलती हूँ कल दोबारा। टिल then take care, अल्लाह हाफ़िज़।